हेलो एवरीवन, मैं हूं राकेश, स्वागत करता हूं एक और नए वीडियो में। दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं Transmission Line बिछाने में पर किलोमीटर के हिसाब से कितना खर्च आता है। एक व्यूवर्स है जिनका नाम है नीरज चौधरी जी, उन्होंने बेहतरीन कमेंट किया है। तो आज का टॉपिक जो है इसी के ऊपर है। तो सबसे पहले मैं आप लोग को दिखाता हूं इनका कमेंट क्या है, इन्होंने क्या लिखा है। इन्होंने लिखा है, भाई आप सारे सोलर सिस्टम का प्रॉफिट लॉस तो बताते हो, पर आपने ये नहीं बताया कि सोलर प्लांट से ग्रिड तक Transmission Line का पैसा हमें ही देना होता है। देखिए, जब हम सोलर प्लांट लगाते हैं ग्राउंड माउंट पे, चाहे वो 500 किलोवाट का हो, चाहे 1 मेगावाट का हो, चाहे 2 मेगावाट का हो, ओके, तो ये जितना भी करंट का जनरेशन होगा सोलर प्लांट से, उसे हमें ग्रिड तक भेजना पड़ता है। और ग्रिड तक भेजने के लिए हमें बीच में Transmission Line लगाना पड़ेगा, तभी जो है हमारा करंट ग्रिड तक जाएगा। ये तो बिल्कुल सही बात है। अब यहाँ पर इन्होंने ये कहा है कि जिसमें 30 लाख रुपया पर किलोमीटर खर्चा आता है। मतलब कहने का मतलब ये है कि एक किलोमीटर में अगर Transmission Line बिछाएंगे तो 30 लाख रुपया का खर्च आने वाला है। ओके, तो कितना आने वाला है इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। ओके, आज का टॉपिक इसी के ऊपर है। इस वीडियो में हम लोग कंप्लीट समझने, समझने वाले हैं कि जब हम एक किलोमीटर में Transmission Line बिछाएंगे तो टोटल कितना खर्च आने वाला है। ओके, जिसमें हम लोग ये समझने वाले हैं कि कौन-कौन सा मेटल यूज होता है, मेटल का रेट क्या है, कितना क्वांटिटी लगने वाला है, इंस्टॉलेशन कॉस्ट क्या रहेगा और टोटल कितना कॉस्ट आने वाला है एक किलोमीटर में Transmission Line बिछाने पर। ओके, तो इस वीडियो को आप लोग पूरा देखिएगा ताकि आप हर एक पॉइंट को अच्छे से समझ पाएंगे। तो चलिए चलते हैं डेस्कटॉप के स्क्रीन पर और वहां से जो है हर एक पॉइंट को अच्छे से समझने का प्रयास करते हैं। ओके, तो सबसे पहला पॉइंट आप यहां पर देख सकते हैं, Transmission Line laying cost per kilometre. मतलब यहां पर हम लोग ये समझने वाले हैं कि एक किलोमीटर में Transmission Line बिछाएंगे तो कितना खर्च आने वाला है एक किलोमीटर का। ओके, तो सबसे पहले मैं इस पॉइंट सबको हाईलाइट कर ले रहा हूं ताकि आप लोग अच्छे से देख पाएंगे। तो सबसे पहले मैं इस पॉइंट को हाईलाइट कर ले रहा हूं ताकि आप लोग अच्छे से देख पाएंगे। तो यहाँ पर जो है आप यहाँ पर देख सकते हैं पहला पॉइंट है वो हमारा है एल्युमिनियम ट्रांसमिशन वायर। जैसा कि आप लोग देखे होंगे कि जब पोल पर तार खींचता है तो वो वायर जो है एल्युमिनियम का रहता है और उसके सेंटर में जो है वो मतलब टेंशन वायर मिक्स रहता है ताकि उसको खींचने पर वो टूटे ना। तो दोनों मिक्स होकर के आता है, वो ऑलरेडी उस टाइप से जो उसको बनाए है, बनाया ही जाता है। ओके, तो यहाँ पर अगर हम लोग देखेंगे इसका टेक्निकल वर्ड में जो है उसका नाम दिया गया है aluminium A C S R conductor. Okay, उसका टेक्निकल नाम है, अगर देख गूगल पे सर्च मारिएगा तो, लेकिन जनरली भाषा में हम लोग उसको जो है एल्युमिनियम ट्रांसमिशन वायर ही बोलते हैं। ओके, तो यहाँ पर देखिए एक किलोमीटर में आपको तीन हज़ार दो सौ मीटर्स वायर लगने वाला है, क्योंकि जैसा कि हम लोग जानते हैं कि एक किलोमीटर में एक हज़ार मीटर्स होता है, ओके। और यहाँ पर जो हमारा करंट जाएगा ग्रिड तक वो रहेगा थ्री फेस में, मतलब हमें तीन तीन गुना करना पड़ेगा, ओके। तो यहाँ पर देखिए आप लोग सोचेंगे कि भैया हमारा जो Transmission लेंथ है वायर का वो एक किलोमीटर है और आपने यहाँ पर 3200 डाला। हाँ, यहाँ पर मैं इसलिए डाला हूँ क्योंकि जो कहीं कहीं पर जब ज्वाइंट आएगा तो वहाँ पर जो है हमें एक्स्ट्रा वायर लगाना पड़ेगा ज्वाइंट के लिए, तो इसलिए हमें जो है कम से कम 200 मीटर जो है वायर एक्स्ट्रा लेकर के चलना पड़ेगा ताकि वहाँ पर वायर का जो है शॉर्टेज ना हो। थोड़ा बहुत बच जाएगा तो चलेगा, लेकिन कम नहीं होना चाहिए। अगर मान लीजिए कि अगर, क्योंकि देखिएगा जब ड्रम देखिएगा केबल का ड्रम तो वो पूरा एक किलोमीटर का आता है, उसमें 500 मीटर्स का भी आता है, तो उसके हिसाब से आप परचेज कर सकते हैं। लेकिन अगर मान लीजिए अगर आप एक्स्ट्रा नहीं लीजिएगा, वायर अगर शॉर्ट पड़ेगा, क्योंकि देखिए ज्वाइंट वहाँ पर प्रॉपर ढंग से करना पड़ता है, तो अगर प्रॉपर ढंग से ज्वाइंट नहीं कीजिएगा तो वो बीच में जो है कभी आने वाले साल दो साल के बाद जो है वो खुलने का चांसेस ज़्यादा रहता है, ओके। तो जहाँ पर ओवरलैप होगा वायर का वहाँ पर एक्स्ट्रा वायर जाएगा, इसलिए आपको जो है कम से कम 200 मीटर एक्स्ट्रा वायर लेकर के चलना पड़ेगा, ओके। उसके हिसाब से अगर हम यहाँ पर देखेंगे तो एक किलोमीटर में हमें 3200 मीटर्स वायर लगने वाला है, ओके, थ्री फेज में, क्योंकि तीन वायर क्रॉस करेगा, ओके। अब इसका मार्केट रेट देखिएगा तो मार्केट रेट जो है वो 95 रुपीज़ से लेकर के 175 रुपीज़ इसका मार्केट का कॉस्ट है, ओके। अगर देखिए इसका रेट वेरी करता है इसके क्वालिटी के ऊपर। अगर आप गूगल पे सर्च मारिएगा तो बहुत सारा ब्रांड्स का आपको देखने को मिलेगा, अलग अलग रेट्स आपको देखने को मिलेगा, ओके। तो यहाँ पर जो है मैं 150 रुपीज़ पर मीटर रेट मैं कंसिडर कर लेता हूँ, ओके। ताकि देखिए मैं इसलिए कंसिडर किया हूं क्योंकि ज़्यादा हमको हाई क्वालिटी भी नहीं लेना है और ज़्यादा लो भी नहीं लेना है, हमारा जो मीडियम का है वो लेकर के चलना है, ओके। क्योंकि ज़्यादा देखिए हाई भी लीजिएगा तो कुछ उतना फर्क नहीं पड़ना है, ज़्यादा अच्छा लीजिएगा तो ठीक है वो पचास साल चलेगा, सौ साल चलेगा, लेकिन हमारा प्लान कितना दिन चलने वाला है, ट्वेंटी फाइव ईयर्स चलने वाला है। तो ज़्यादा आप हाई लेकर के भी पैसा वेस्ट करके कोई मतलब नहीं है, आप अच्छा से मीडियम क्वालिटी का लीजिए और आराम से इसमें लगाइए, कोई प्रॉब्लम होने वाला नहीं है पच्चीस तीस साल में, ओके। तो उसके हिसाब से हम यहाँ पर देखेंगे तो वायर परचेस करने में हमें चार लाख अस्सी हज़ार रुपये का खर्च आएगा, ओके। यहाँ तक तो आप समझ गए होंगे। उसका दूसरा पॉइंट अगर हम यहाँ पर देखेंगे, थोड़ा हाईलाइट कर ले रहा हूँ, हम्म। अब दूसरा यहाँ पर पॉइंट है हमारा कंक्रीट पोल, क्योंकि देखिए पोल का डिस्टेंस जो है हमें एक फिक्स करना पड़ता है। जनरली आप लोग गांव देहात में शहर में देखे होंगे जो कंक्रीट का पोल गाड़ करके वहां पर वायर खींचा जाता है, Transmission Line खींचा जाता है, तो उसका जनरली जो है डिस्टेंस वो 30 मीटर्स का रहता है, 90 फीट पे रहता है। और मीटर में देखिएगा तो तीस, 30 मीटर में एक पोल गाड़ा जाता है, ओके। मतलब पोल टू पोल का जो डिस्टेंस होगा वो 30 मीटर्स होगा, ओके। तो यहाँ पर भी मैं 30 मीटर्स ही मैं कंसिडर कर रहा हूँ, ओके, क्योंकि ज़्यादा हमको नज़दीक भी नहीं करना है और ज़्यादा दूर भी नहीं करना है। दूर कीजिएगा तो वायर जो है बीच में लटकेगा, हैंग होगा, ओके। ज़्यादा नज़दीक कीजिएगा तो खर्च बढ़ेगा, पोल बढ़ेगा तो खर्च बढ़ेगा, इसलिए आपको एक स्टैंडर्ड डिस्टेंस मान करके चलना है, ओके। तो यहाँ पर स्टैंडर्ड डिस्टेंस जो है मैं थर्टी मीटर्स मान लिया हूँ, ओके।
अगर देखिए अब यहाँ पर कितना हमको पोल लगने वाला है, तो सिंपली क्या करना है, 1000 को आप 30 से डिवाइड कीजिए, क्योंकि हमारा जैसा कि मान लीजिए हम लोग जैसा कि जानते हैं कि एक किलोमीटर में 1000 मीटर्स होता है, ओके। तो 1000 को डिवाइड कीजिए 30 से, तो आपको नंबर्स ऑफ पोल निकल करके आएगा, क्योंकि हमारा पोल टू पोल का जो डिस्टेंस है वो 30 मीटर है, ओके। तो उसके हिसाब से देखिएगा तो यहाँ पर जो है, अ, thirty, thirty three point something something आएगा, लेकिन यहाँ पर मतलब 34 मान लीजिए कैलकुलेशन के हिसाब से, लेकिन यहाँ पर आपको एक दो पोल एक्स्ट्रा लेकर के चलना पड़ेगा, क्योंकि जब लोडिंग अनलोडिंग होता है ट्रांसपोर्टेशन में एक दो पोल जो है डैमेज भी हो सकता है, ओके। तो उसके हिसाब से आपको एक दो पोल एक्स्ट्रा लेकर के चलना पड़ेगा, ओके। अब पोल का जो मार्केट रेट अगर आप देखेंगे तो 3800 रुपया है, कहीं कहीं पे 4000 मिलता है, कहीं कहीं पे 3500 मिलता है, ओके। तो मैं यहाँ पर स्टैंडर्ड रेट जो है 3800 रुपीज़ वो मैं कंसिडर कर लेता हूँ, ओके, अड़तीस सौ रुपया एक पोल का। तो उसके हिसाब से देखेंगे तो हमारा जो कंक्रीट का पोल का जो कॉस्ट है वो निकल करके आएगा एक लाख तैंतीस हज़ार रुपया, ओके। यानी एक लाख तैंतीस हज़ार रुपया में कंक्रीट का पोल आ जाएगा हमारे प्लांट तक जहां हमें लगाना है, ओके। उसके बाद हमारा तीसरा पॉइंट है, इसको मैं हाईलाइट कर ले रहा हूं। उसके बाद कंक्रीट देखिए अब पोल आ गया। अब पोल को कास्टिंग करने के लिए हमें सीमेंट बालू गिट्टी चाहिए, मैन पावर चाहिए, है कि नहीं है। तो यहाँ पर देखिए आपको उतना तमाशा करने की जरूरत नहीं है, सीमेंट सैंड सीमेंट एग्रीगेट लाने की जरूरत नहीं है। सिंपली आप क्या कीजिए, आरएमसी मंगाइए, रेडी मिक्स कंक्रीट ऑर्डर दीजिए, दो गाड़ी माल भेज देगा, ओके। उसके बाद इसमें आपको एक चीज़ और देखना है, क्योंकि मैं इंस्टॉलेशन कॉस्ट में सब ऐड करके रखा हूँ। इसमें जो लेबर डाले मतलब कंक्रीट पोरिंग करेगा, लेबर इसका डायरेक्टली जो है आपको प्लांट में ऑर्डर देना है आरएमसी के लिए, दो गाड़ी वहां से माल भेज देगा, ओके। उसके बाद अगर इसमें सोचेंगे भैया आपने यहाँ पर ऑगरिंग का आपने रेट इंक्लूड नहीं किया, कंक्रीट पोरिंग का रेट इंक्लूड नहीं किया, मैं सब इंक्लूड करके रखा हूँ, वो सब है इंस्टॉलेशन कॉस्ट में मैं डाल करके रखा हूँ, ओके। इसलिए पहले आरएमसी को समझ लीजिए। तो यहाँ पर जो है मैं डेप्थ जो रखा हूँ पोल का वो दो मीटर रखा हूँ, दो मीटर तक आपको कास्टिंग करना है। वो डिपेंड करता है सॉइल के वेरिंग कैपेसिटी के ऊपर, वो तीन मीटर भी हो सकता है, ओके। तो उसके हिसाब से देखिए, क्योंकि मैं यहाँ पर दो मीटर मान करके चल रहा हूँ, लेकिन ग्राउंड सिचुएशन के हिसाब से अगर, अगर आपको तीन मीटर कास्टिंग करे करना पड़े तो तीन मीटर भी कीजिएगा, ओके। मैं आप एक मैं आपको एक आइडिया दे रहा हूँ, बस समझाने के लिए बता रहा हूँ, ओके। तो उसके हिसाब से अगर हम देखेंगे तो पैंतीस पोल को कास्टिंग करने के लिए हमें तेरह एम क्यू का कंक्रीट लगने वाला है, थर्टीन क्यूबिक मीटर कंक्रीट लगेगा, ओके। और यहाँ पर जो कंक्रीट मैं कंसिडर कर रहा हूँ वो है एम ट्वेंटी फाइव ग्रेड का, ओके, क्योंकि आप जो है एम ट्वेंटी का भी यूज कर सकते हैं, लेकिन वो थोड़ा लो क्वालिटी का है तो उसका स्ट्रेंथ उतना मजबूत नहीं हो पाएगा compare to M twenty five, okay. तो आपको जो है एम ट्वेंटी फाइव का कंक्रीट कंसिडर करना है ताकि आपका पोल जो है वो मजबूत से खड़ा रहे। ओके, जितना देखिए बॉन्डिंग अच्छा रहेगा, जितना स्ट्रेंथ कंक्रीट में रहेगा, उतना उसका लाइफ ज़्यादा होगा। ओके, तो इस, इस चीज़ में आपको क्वालिटी से कंप्रोमाइज़ नहीं करना है। अगर मान लीजिए लो क्वालिटी का आरएमसी अगर आपने डाल दिया तो फिर मान लीजिए आने वाले साल, दो साल, पाँच साल के बाद आपका जो पोल है वो झुक जाएगा, क्योंकि जैसे ही बेयरिंग कैपेसिटी उसका कमजोर होगा तो अपने आप वो झुक जाएगा, पोल गिरने का संभावना रहेगा। ओके, तो ऐसा बिल्कुल आपको नहीं करना है। अच्छा कंक्रीट यूज कीजिए और अच्छे से जो है उसको कास्टिंग कीजिए, अलाइनमेंट में कास्टिंग कीजिए कॉल इसको, कंक्रीट पोल को। ओके, तो अगर आप मार्केट रेट देखिएगा M twenty five grade of concrete का, तो वो four thousand rupees पर क्यूबिक मीटर है। ओके, मतलब एक क्यूबिक मीटर का जो कॉस्ट है वो चार हज़ार रुपया अभी मार्केट में चल रहा है। ओके, कहीं कहीं पे थ्री थाउजेंड एट हंड्रेड है, कहीं पे फोर थाउजेंड है, और जी मतलब ये विदाउट जीएसटी है, जीएसटी इंक्लूड नहीं है। जीएसटी लीजिएगा थोड़ा रेट बढ़ जाएगा। ओके, तो मैं यहाँ पर जीएसटी मान करके नहीं चल रहा हूँ आरएमसी में। ओके, तो इसके हिसाब से देखेंगे तो हमें आरएमसी के लिए, हमें आरएमसी परचेस करने के लिए बावन हज़ार रुपये का खर्च करना पड़ेगा। ओके, उसके बाद चौथा पॉइंट है हमारा, थोड़ा हाईलाइट कर ले रहा हूँ। हम्म, चौथा पॉइंट है हमारा क्रिमिक इलेक्ट्रिकल इंसुलेटर। देखिए ये लग, आप देखे होंगे पोल पे लगा हुआ जो चिकनी मिट्टी का बना रहता है, चीनी मिट्टी का, और उसमें जो वायर लपेट करके आगे लेकर के जाता है, जिसकी वजह से करंट जो है वो पोल में नहीं आता है। चीनी मिट्टी मतलब क्या है, एक वो इंसुलेटर, मतलब इंसुलेटर है, इंसुलेटर का काम करता है, करंट को जो है वो नीचे या ऊपर कहीं मतलब स्प्रेड नहीं होने देता है, फैलने नहीं देता है। ओके, इसलिए वो लगाया जाता है। आप जो वहाँ पे देखे होंगे ये अपना आप देखे होंगे पोल, पोल पे कि दोनों साइड से जो है चीनी मिट्टी लगाया रहता है और एक बीच में लगा दिया जाता है। ओके, और उसमें जो वायर लपेट करके, वायर बांध करके फिर आगे उसको लेकर के जाता है। तो ये इंसुलेटर का काम करता है, ये लगाना बहुत ज़्यादा जरूरी होता है। डायरेक्टली जो है हम उसको पोल में नहीं बांध सकते हैं। ओके, तो यहाँ पर जो है अगर आप देखिएगा इंसुलेटर आपको लेना पड़ेगा एक सौ, देखिए अब यहाँ पर पीस तो हमें निकालना पड़ेगा, क्योंकि एक जो हमारा पोल है उसमें तीन पीस लग रहा है, दोनों साइड में लगेगा और एक ऊपर लगेगा, तो तीन लगने वाला है। तो इसके हिसाब से देखेंगे तो हमारा कितना पैंतीस पोल था, तो यहाँ पर थोड़ा कम आएगा आपको, लेकिन मैं यहाँ पर थोड़ा दस पंद्रह पीस एक्स्ट्रा मान करके चल रहा हूँ, एक सौ दो ही आएगा, लेकिन मैं एक सौ दस मान करके चल रहा हूँ, क्योंकि देखिए ट्रांसपोर्टेशन में, लोडिंग अनलोडिंग में ये सब सामान जो है वो टूट जाता है, डैमेज होता है, तो आपको वेस्टेज लेकर के चलना पड़ेगा, दस पंद्रह पीस एक्स्ट्रा लेकर के चलना पड़ेगा। अगर टूट भी गया तो उसकी वजह से आपका काम डिस्टर्ब ना हो। ओके, इसीलिए मैं यहाँ पर एक सौ दस पीस मैं कंसिडर कर लेता हूँ। इसका रेट देखिएगा तो इसका रेट ज़्यादा है ही नहीं, बीस रुपया, पच्चीस रुपया में, तीस रुपया में, पैंतीस रुपया में, चालीस रुपया, पचास रुपया, साठ रुपया में अच्छा अच्छा मिल जाता है। ओके, तो यहाँ पर जो है मैं पैंतीस रुपया कंसिडर करता हूँ इसका रेट। ओके, ज़्यादा कंसिडर करने की जरूरत भी नहीं है, पैंतीस रुपया में आपको आसानी से मिल जाएगा। ओके, तो इसके हिसाब से देखेंगे तो जो हमारा क्रिमिक इलेक्ट्रिकल इंसुलेटर है उसका कॉस्ट हो जाएगा तीन हज़ार आठ सौ पचास रुपया। ओके, उसका नेक्स्ट पॉइंट है हमारा, इसको हाईलाइट कर ले रहा हूँ। हाँ, उसका पांचवा हमारा पॉइंट है electrical insulator hanging GI channel. आप देखे होंगे पोल पे उसमें एक रॉड बांधता है दोनों साइड से, क्लैम्प साइड, क्लैम्प साइड से रहता होगा, बीच में पोल रहता है और इसके साइड में ऐसे बांध दिया जाता है जिसमें, जिसमें जो है वायर फंसाया जाता है, ओके। तो उसको हम लोग बोलते हैं हैंगिंग जीआई चैनल। चाहे वो किसी भी टाइप में हो सकता है। अगर आप लीजिएगा तो वाई शेप में मिलेगा, एल शेप में मिलेगा, यू शेप में मिलेगा, वो डिपेंड करता है आपके ऊपर कौन सा शेप में ले रहे हैं, ओके। तो यहाँ पर जो है ये आपको पीसेस के हिसाब से नहीं मिलेगा, केजीस के हिसाब से मिलेगा, वेट करके आपको देगा, ओके। तो यहाँ पर जो है टोटल हमें 35 पोल में लगाने के लिए 510 केजी का जो है आपको मतलब वेट उसका होने वाला है, क्योंकि एक पोल में ऑन एवरेज जो है 10 से 15 केजी मान लीजिए, क्योंकि अगर ज़्यादा मोटा थिकनेस लीजिएगा तो उसका वेट ज़्यादा बढ़ेगा, ओके। तो मैं यहाँ पर 10 से 15 केजी मान करके चलता हूँ कि एक पोल में जो है वो 10 से 15 केजी आपको जीआई चैनल लगने वाला है, ओके। तो उसके हिसाब से देखेंगे तो टोटल जो है पैंतीस पैंतीस पोल के लिए हमें 510 केजी यहाँ पर आपको चैनल लगने वाला है आपको, ओके। तो इसका रेट अगर देखिएगा मार्केट में तो पचहत्तर रुपया है, पचासी रुपया है, नब्बे रुपया है, पंचानवे रुपया है, ओके। तो यहाँ पर जो है मैं एटी फाइव रुपीज़ कंसिडर करके चलता हूँ, ओके। तो हमें जीआई चैनल परचेस करने के लिए तैंतालीस हज़ार तीन सौ पचास रुपये का खर्च करना पड़ेगा, ये इतना कॉस्ट आ जाएगा, ओके। इतना सामान जो है हमें पहले साइट पे इकट्ठा करना पड़ेगा, इतना सारा मेटेरियल आपको लगने वाला है। ये टोटल मटेरियल हो गया, मटेरियल क्वांटिटी हो गया, उसका रेट हो गया और उसका अमाउंट हो गया। यहाँ तक तो आप लोग समझ गए होंगे। तो यहाँ तक जो है आप लोग समझ गए होंगे। अब हम लोग आते हैं नेक्स्ट पॉइंट पे, और जो है हमारा इंस्टॉलेशन कॉस्ट। अब इसको लगाने में कितना खर्च आएगा, क्योंकि मान लीजिए मटेरियल हम ला करके रख देंगे उससे तो होगा नहीं, इसके लिए हमें प्रॉपर मैन पावर देना पड़ेगा, इलेक्ट्रीशियन देना पड़ेगा, जो प्रॉपर जो है कॉलम की सिविल, सिविल वर्कर भी देना पड़ेगा, CIVIL ENGINEER भी देना पड़ेगा वहाँ पर, जो पोल का अलाइनमेंट अच्छे से करे, अच्छे से कंक्रीट पोरिंग करे, अच्छे से कास्टिंग करे, जो इलेक्ट्रीशियन होगा प्रॉपर वायरिंग अच्छे से करेगा, है कि नहीं है। तो यहाँ पर टेक्निकल आपको इंजीनियर रखना पड़ेगा, CIVIL ENGINEER रखना, रखना पड़ेगा, या फिर आपको इलेक्ट्रिकल इंजीनियर दोनों रखना पड़ेगा, ओके। तो इसके लिए उसके बाद जो है आपको मैन पावर रखना पड़ेगा ये सब काम करने के लिए। तो यहाँ पर जो है मार्केट रेट जो अभी चल रहा है इंस्टॉलेशन का, वो अभी जो है 500 से लेकर, सॉरी 400 से लेकर के 600 तक का है पर मीटर के हिसाब से। उसमें क्या-क्या रहेगा, पोल भी अलाइनमेंट करेगा, पोल कास्टिंग करेगा और वायर भी खींचेगा, मतलब सब जो है पर मीटर के हिसाब से दिया जाता है। तो यहाँ पर जो है मैं बीच का कंसिडर करता हूँ 500 रुपीज़ पर मीटर का कॉस्ट, ओके। मतलब एक मीटर अगर वायर खींचेगा तो 500 रुपीज़ उसको देना है, ओके। उसमें तीनों वायर खींचना है, मतलब सारा काम उसमें करना है, सिविल वर्क से लेकर के इलेक्ट्रिकल वर्क दोनों काम आपको करना है, ओके। वहां पर दोनों आदमी रहेगा, इलेक्ट्रिकल, इलेक्ट्रिकल का आदमी रहेगा और सिविल वर्कर भी वहां पर रहेगा, सब रहेगा, ओके। तो यहाँ पर जो है दोनों का कॉस्ट जो है, रेट जो है पर मीटर के हिसाब से वो होने वाला है 500 रुपीज पर मीटर, ओके।
और जो हमारा अभी यहाँ पर जो Transmission Line बिछा रहा हूँ वो एक किलोमीटर के लगा रहे हैं, मतलब एक हज़ार मीटर के लिए लगा रहे हैं। तो उसके हिसाब से अगर हम देखेंगे तो इंस्टॉलेशन कॉस्ट जो है वो फाइव लाख रुपीज़ आपको आएगा। मतलब इतना पैसा जो है हमें लेबर को देना पड़ेगा, मैन पावर के लिए हमें देना पड़ेगा, इतना पैसा उसको इंस्टॉल करने में खर्च होने वाला है। ओके, उसके बाद मान लीजिए कि जो आपका ग्रिड में कनेक्शन रहेगा या फिर आपका प्लांट्स में कनेक्शन रहेगा, वहाँ तक आपको सब कुछ करके देगा, इधर उधर जो भी कनेक्शन रहेगा, मतलब ए टू जेड काम जो है वो कर देगा। मतलब ये जो है Transmission Line बिछा करके ग्रिड तक जो है करंट पहुँचा देगा। ओके, इतना पैसा तो यहाँ तक, इतना पैसा आपको खर्च होने वाला है। तो यहाँ तक तो आप लोग समझ गए होंगे, यहाँ तक आपको कोई डाउट नहीं होगा। जैसे मैंने आपको टोटल आइटम से लेकर के और इंस्टॉलेशन कॉस्ट तक मैं आप लोगों को बताया। अगर हम इस सब अमाउंट को जोड़ेंगे, ये सारा अमाउंट को जोड़ने के बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं जो नीचे वाला पॉइंट है वो टोटल कॉस्ट निकल करके आएगा। ओके, तो टोटल कॉस्ट अगर आप देखेंगे तो ये सारा अमाउंट को जोड़ना पड़ेगा। ओके, ये सारा अमाउंट है मटेरियल का, टोटल मटेरियल। ओके, उसके बाद जो इंस्टॉलेशन चार्जेस है वो टोटल, उस सबको जोड़ने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं टोटल कॉस्ट आया है बारह लाख बारह हज़ार दो सौ रुपया। जैसा कि व्यूअर्स ने मुझे बताया था कि सर एक किलोमीटर का खर्चा जो है वो तीस लाख रुपया आता है। भैया तीस लाख रुपया आता है, पचास लाख भी आता है, एक करोड़ भी आता है। ओके, लेकिन वो डिपेंड करता है कि आपका जो है Transmission Line किस टाइप का है। तैंतीस लाख का नहीं है, हम लोग उतना हेवी लगा क्या करेंगे। हमारा प्लांट 500 किलोवाट का है, एक मेगा मेगावाट का है या फिर मैक्सिमम दो मेगावाट का प्लांट रहेगा, तो उतना हेवी लगा हमको कोई मतलब नहीं है। जितना हमारा प्लांट का कॉस्ट नहीं है उसे चार गुना तो हमारा Transmission Line का जाएगा। इसलिए आपको सिंपल वे में जाना है, कम पैसा में टेक्निकल स्किल के साथ आराम से लेकर के जाइए, जैसा कि नॉर्मल जैसे लोग बिछाते हैं। ओके, उसी ढंग से आपको जाना है। जो कंक्रीट का पोल आता है वो लेकर के आइए, प्रॉपर कास्टिंग करवाइए, और जो एल्युमिनियम का वायर आता है ट्रांसमिशन वायर, वो आराम से खिंचवा दीजिए, ग्रिड तक पहुंचा देना है। ऐसा नहीं कि मतलब हेवी हेवी आपको लेकर के मटेरियल लेकर के आना है, जो, जो पोल कास्टिंग पोल बनाना है वो स्ट्रक्चर वाला बनाना है, लोहा वाला बनाना है, वो सब बनाने की ज़रूरत नहीं है। वो जब बड़ा बड़ा प्लांट रहता है, चाहे वो कोयला वाला देखे होंगे, पानी वाला बिजली का देखे होंगे, जब उसको बड़े हाई वोल्टेज सप्लाई करते हैं वहाँ पर वो बड़ा बड़ा ट्रांसमिशन वायर खींचा जाता है, लगाया जाता है। लेकिन यहाँ पर जो है हमें सोलर फील्ड में वो सब लगाने की ज़रूरत नहीं है, सिंपल वे में आपको जाना है, कम खर्च में आपको जाना है। ओके, लेकिन फिर भी आप देखेंगे तो मतलब बारह लाख रुपया कम नहीं है, बारह लाख रुपया बहुत ज़्यादा है। अगर ग्राउंड माउंट पे मान लीजिए अगर सोलर प्लांट लगाते हैं, उसके बाद फिर ग्रिड तक भेजते हैं, ये तो एक किलोमीटर का खर्च इतना है। अगर मान लीजिए किसी का पाँच किलोमीटर है तो साठ लाख रुपया तो इसका यही हो गया। इसलिए आपको ध्यान रखना है कि जब भी आप प्लांट लगाए तो आपका ग्रिड से जो है नज़दीक हो। जो प्लांट है, जो माने जहाँ पे आप सप्लाई करने वाले हैं पावर हाउस, वो नज़दीक हो। जितना नज़दीक होगा उतना आपको कॉस्ट कम आने वाला है। अगर जितना डिस्टेंस बढ़ेगा उसका कॉस्ट बढ़ेगा, कॉस्ट बढ़ेगा तो आपको प्रॉफिट ज़्यादा नहीं होगा, लॉस होगा। इसलिए आपको ये चीज़ को ध्यान रखना है। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि समझ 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 गए होंगे इस वीडियो को देखने के बाद।
ये चीज़ तो क्लियर, तो मैं उम्मीद करता हूं कि ये चीज़ तो क्लियर हो गया होगा कि एक किलोमीटर में Transmission Line बिछाने पर कितना खर्च आएगा। सो तो आप यहां पर देख सकते हैं, आपको एक किलोमीटर का Transmission Line बिछाने में आपको बारह लाख बारह हज़ार दो सौ रुपया का खर्च आने वाला है। ओके, और आप लोग कोशिश कीजिए कि ग्राउंड माउंट पे सोलर प्लांट नहीं लगा करके रूफटॉप पे लगाइए। रूफटॉप पे आपको ये झंझट ही नहीं रहेगा, बिल्कुल नहीं, इतना पैसा आपको डायरेक्टली बच जाएगा। अगर मान लीजिए किसी के पास उतना एरिया नहीं है रूफटॉप पे तो ग्राउंड माउंट पे लगाइए, लेकिन आपको ध्यान रखना है कि जहां पे आप करंट सप्लाई कर रहे हैं जिस पावर हाउस में, वो पावर हाउस जो है नज़दीक होना चाहिए। जितना नज़दीक होगा उतना आपको पैसा बचेगा Transmission Line में। ओके, तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूं कि समझ गए होंगे। तो आज के लिए बस इतना ही, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ।